नमस्कार, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपके लिए parivartani ekadashi की व्रत कथा लेकर आई हूँ। अगर आपको ये कथा पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में भगवान विष्णु की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की ekadashi को parivartani ekadashi के नाम से जाना जाता है। इस ekadashi के दिन शेष सैया पर निद्रा मग्न भगवान विष्णु अपनी करवट बदलते हैं, इसलिए इसे parivartani ekadashi कहा जाता है। इस ekadashi को अनेक नामों से जाना जाता है, जैसे पद्मा ekadashi, jal jhulni ekadashi, बामन ekadashi, डोल ग्यारस आदि। इस ekadashi के दिन भगवान विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी का पूजन करने से विशेष सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। इस दिन भगवान कृष्ण की पूजा करने का भी विधान है। इस दिन माता यशोदा का जलवा पूजन किया गया था। इसे पद्मा ekadashi भी कहा जाता है, क्योंकि इस दिन माँ लक्ष्मी का पूजन करने से आर्थिक तंगी दूर होती है। इसी दिन माता यशोदा ने पूरे घर को पवित्र कर भगवान के बाल रूप अवतार का जलवा पूजन किया था तथा इसी दिन माता यशोदा ने पहली बार अपने बाल गोपाल कृष्ण जी को घर से बाहर निकाला था। इस दिन पूरे गोकुलवासियों ने बड़ा ही जश्न मनाया और झांकी का आयोजन किया। इसी उपलक्ष्य में तब से लेकर आज तक भगवान कृष्ण जी की जल झूलनी ग्यारस वाले दिन सुंदर झांकियां निकाली जाती हैं और इस दिन पहली बार भगवान कृष्ण को बाहर निकालने के कारण इसे डोल ग्यारस के रूप में भी मनाया जाता है। एक बार युधिष्ठिर भगवान कृष्ण से कहने लगे, हे भगवान, भाद्रपद शुक्ल ekadashi का क्या नाम है? इसकी विधि तथा इसका महात्म्य कृपा करके बताइए। तब भगवान श्री कृष्ण कहने लगे, इस पुण्य स्वर्ग और मोक्ष को देने वाली तथा सब पापों का नाश करने वाली उत्तम वामन ekadashi का महात्म्य मैं तुम्हें बताता हूँ। तुम इसे ध्यानपूर्वक सुनो। यह पद्मा एवं parivartani ekadashi जयंती ekadashi भी कहलाती है। इसका यज्ञ करने से वाजपेयी यज्ञ का फल मिलता है। पापियों के पाप नाश करने के लिए इससे बढ़कर कोई उपाय नहीं है। जो मनुष्य इस ekadashi को मेरे वामन रूप की पूजा करता है, उससे तीनों लोक पूज्य होते हैं। अतः मोक्ष की इच्छा करने वाले मनुष्य इस व्रत को अवश्य करें।
जो कमल नयन भगवान का कमल से पूजन करते हैं, वे अवश्य भगवान के समीप जाते हैं। जिसने भाद्रपद शुक्ल ekadashi को व्रत और पूजन किया, उसने ब्रह्मा विष्णु सहित तीनों लोकों का पूजन किया। अतः हरिवासर अर्थात ekadashi का व्रत अवश्य करना चाहिए। इस दिन भगवान करवट लेते हैं, इसलिए इसको parivartani ekadashi भी कहते हैं। भगवान के वचन सुनकर युधिष्ठिर बोले, हे भगवान, मुझे अति संदेह हो रहा है कि आप किस प्रकार सोते और करवट लेते हैं तथा किस तरह राजा बलि को बांधा और बामन रूप रखकर क्या-क्या लीलाएं की। चतुर्मास के व्रत की क्या विधि है तथा आपके शयन करने पर मनुष्य का क्या कर्तव्य है, सो आप मुझे विस्तार से बताइए। तब भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे राजन, अब आप सब पापों को नष्ट करने वाली इस कथा का श्रवण करें। त्रेता युग में बलि नामक एक दैत्य था। वह मेरा परम भक्त था। विविध प्रकार के वेद सूक्तों से मेरा पूजन किया करता था और नित्य ही ब्राह्मणों का पूजन तथा यज्ञ के आयोजन करता था। लेकिन इंद्र से द्वेष के कारण उसने इंद्रलोक तथा सभी देवताओं को जीत लिया। इस कारण सभी देवता एकत्र होकर सोच विचार कर भगवान के पास गए। बृहस्पति सहित इंद्रादिक देवता प्रभु के निकट जाकर और नतमस्तक होकर वेद मंत्रों द्वारा भगवान का पूजन और स्तुति करने लगे। अतः मैंने वामन रूप धारण करके पांचवा अवतार लिया और फिर अत्यंत तेजस्वी रूप से राजा बलि को जीत लिया। इतनी वार्ता सुनकर राजा युधिष्ठिर बोले, हे भगवान, आपने वामन रूप धारण करके उस महाबली दैत्य को किस प्रकार जीता? तब श्री कृष्ण ने कहा, मैंने वामन रूप धारण करके बलि से तीन पग भूमि की याचना करते हुए कहा, ये मुझको तीन लोक के समान है और हे राजन, यह तुमको अवश्य ही मुझे देनी होंगी। तब राजा बलि ने इसे तुच्छ याचना समझकर तीन पग भूमि का संकल्प मुझको दे दिया और मैंने अपने त्रिविक्रम रूप को बढ़ाकर यहाँ तक कि भूलोक में पद, भूलोक में जंघा, स्वरलोक में कमर, महलोक में पेट, जनलोक में हृदय, यमलोक में कंठ की स्थापना कर सत्यलोक में मुख, उसके ऊपर मस्तक स्थापित किया। सूर्य, चंद्रमा आदि सब ग्रह, गण, योग, नक्षत्र, इंद्रादिक देवता और शेष आदि सब नागगणों ने विविध प्रकार से वेद सूक्तों से प्रार्थना की। तब मैंने राजा बलि का हाथ पकड़कर कहा, हे राजन, एक पद से पृथ्वी, दूसरे से स्वर्लोक पूर्ण हो गए, अब तीसरा पग मैं कहाँ रखूं? तब बलि ने झुका दिया और मैंने अपना पैर उसके मस्तक पर रख दिया, जिससे मेरा वह भक्त पाताल को चला गया। फिर उसकी विनती और नम्रता को देखकर मैंने कहा, हे बलि, मैं सदैव तुम्हारे निकट ही रहूंगा। विरोचन पुत्र बलि से कहने पर भाद्रपद शुक्ल ekadashi के दिन बलि के आश्रम पर मेरी मूर्ति स्थापित हुई।
इसी प्रकार दूसरी क्षीर सागर में शेषनाग के षष्ठ पर हुई है। हे राजन, इस ekadashi को भगवान शयन करते हुए करवट लेते हैं, इसलिए तीनों लोकों के स्वामी भगवान विष्णु का उस दिन पूजन करना चाहिए। इस दिन तांबा, चांदी, चावल और दही का दान करना उचित है। रात्रि को जागरण अवश्य करना चाहिए। जो विधि पूर्वक इस ekadashi का व्रत करते हैं वे सब पापों से मुक्त होकर स्वर्ग में जाकर चंद्रमा के समान प्रकाशित होते हैं और यश पाते हैं। जो पाप नाशक इस कथा को पढ़ते या सुनते हैं उनको हजार अश्वमेघ यज्ञ का फल मिलता है। parivartani ekadashi की पूजा विधि। इस दिन सुबह स्नान आदि से निर्वृत्त होकर भगवान विष्णु के वामन अवतार को ध्यान करते हुए उन्हें पंचामृत से स्नान करवाएं। इसके पश्चात गंगा जल से स्नान करवाकर भगवान विष्णु को कुमकुम अक्षत लगाएं। वामन भगवान की कथा का श्रवण या वाचन करें और दीपक से आरती उतारें एवं प्रसाद सभी में वितरित करें और व्रत रखें। एक समय ही खाना खाएं और हो सके तो नमक नहीं खाएं या एक बार सेंधा नमक खा सकते हैं। भगवान विष्णु के पंचाक्षर मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का यथासंभव तुलसी की माला से जाप करें। इसके बाद शाम के समय भगवान विष्णु के मंदिर अथवा उनकी मूर्ति के समक्ष भजन कीर्तन का कार्यक्रम करें। parivartani ekadashi का महत्व। parivartani ekadashi को पद्मा ekadashi भी कहा जाता है। इस दिन व्रत करने से जीवन में आने वाली बाधाओं को दूर करने में सहायक माना गया है। भगवान विष्णु के साथ साथ इस दिन माता लक्ष्मी जी की पूजा अर्चना भी की जाती है। ekadashi का व्रत एक दिन पहले सूर्यास्त से शुरू होकर ekadashi के अगले दिन सूर्योदय के बाद तक रखा जाता है। पारण के शुभ मुहूर्त में ही पारण करने पर व्रत का फल मिलता है। कहा जाता है कि इस दिन भगवान विष्णु के वामन अवतार की पूजा की जाती है। इसके व्रत का महत्व वाजपेयी यज्ञ के समान माना गया है। इतना ही नहीं, इस दिन लक्ष्मी जी की पूजा करने से धन की कमी दूर हो जाती है। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।